मित्रों, गरुड़ का जन्म सतयुग में हुआ था, लेकिन वे त्रेता और द्वापर में भी देखे गए थे। दक्ष प्रजापति की विनिता नामक कन्या का विवाह कश्यप ऋषि के साथ हुआ। विनिता ने प्रसव के दौरान दो अंडे दिए, एक से अरुण का और दूसरे से गरुड़ का जन्म हुआ। अरुण तो सूर्य के रथ के सारथी बन गए तो गरुड़ ने भगवान विष्णु का वाहन होना स्वीकार किया। संपाति और जटायु इन्हीं अरुण के पुत्र थे। बचपन में संपाति और जटायु ने सूर्यमंडल को स्पर्श करने के उद्देश्य से लंबी उड़ान भरी। सूर्य के असह्य तेज से व्याकुल होकर जटायु तो बीच से लौट आए, किंतु संपाति उड़ते ही गए। सूर्य के निकट पहुंचने पर सूर्य के ताप से संपाति के पंख जल गए और वे समुद्र तट पर गिरकर चेतनाशून्य हो गए। चंद्रमा नामक मुनि ने उन पर दया करके उनका उपचार किया और त्रेता में श्री सीताजी की खोज करने वाले वानरों के दर्शन से पुनः उनके पंख जमने का आशीर्वाद दिया। पुराणों में भगवान गरुड़ के पराक्रम के बारे में कई कथाओं का वर्णन मिलता है। कहते हैं कि उन्होंने देवताओं से युद्ध करके उनसे अमृत कलश छीन लिया था। दरअसल ऋषि कश्यप की कई पत्नियां थीं, जिनमें से दो वनिता और कद्रू थी। ये दोनों ही बहनें थी जो एक दूसरे से ईर्ष्या रखती थी। दोनों के पुत्र नहीं थे तो पति कश्यप ने दोनों को पुत्र के लिए एक वरदान दे दिया। वनिता ने दो बलशाली पुत्र मांगे, जबकि कद्रू ने हजार सर्प पुत्र रूप में मांगे जो कि अंडे के रूप में जन्म लेने वाले थे। सर्प होने के कारण कद्रू के हजार बेटे अंडे से उत्पन्न हुए और अपनी मां के कहे अनुसार काम करने लगे। दोनों बहनों में शर्त लग गई थी कि जिसके पुत्र बलशाली होंगे हारने वाले को उसकी दासता स्वीकार करनी होगी। इधर सर्प ने जो जन्म ले लिया था, लेकिन वनिता के अंडों से अभी कोई पुत्र नहीं निकला था। इसी जल्दबाजी में वनिता ने एक अंडे को पकने से पहले ही फोड़ दिया। अंडे से अर्धविकसित बच्चा निकला, जिसका ऊपर का शरीर तो इंसानों जैसा था, लेकिन नीचे का शरीर अर्धपक्व था। इसका नाम अरुण था। अरुण ने अपनी मां से कहा कि पिता के कहने के बाद भी आपने धैर्य खो दिया और मेरे शरीर का विस्तार नहीं होने दिया, इसलिए मैं आपको श्राप देता हूं कि आपको अपना जीवन एक सेवक के तौर पर बिताना होगा। अगर दूसरे अंडे में से निकला उनका पुत्र उन्हें इस श्राप से मुक्त ना करवा सका तो वह आजीवन दासी बनकर रहेंगी। भय से विनता ने दूसरा अंडा नहीं फोड़ा और पुत्र के शाप देने के कारण शर्त हार गई और अपनी छोटी बहन की दासी बनकर रहने लगी। बहुत लंबे काल के बाद दूसरा अंडा फूटा और उसमें से विशालकाय गरुड़ निकाला, जिसका मुख पक्षी की तरह और बाकी शरीर इंसानों की तरह था। हालांकि उनकी पसलियों से जुड़े उनके विशालकाय पंख भी थे। जब गरुड़ को यह पता चला कि उनकी माता तो उनकी ही बहन की दासी है और क्यों है यह भी पता चला, तो उन्होंने अपनी मौसी और सर्पों से इस दासत्व से मुक्ति के लिए उन्होंने शर्त पूछी।
सर्पों ने विनता की दास्ता की मुक्ति के लिए अमृत मंथन ने निकला। अमृत मांग अमृत लेने के लिए गरुड़ स्वर्ग लोक की तरफ तुरंत निकल पड़े। देवताओं ने अमृत की सुरक्षा के लिए तीन चरणों की सुरक्षा कर रखी थी। पहले चरण में आग की बड़े पर्दे बिछा रखे थे, दूसरे में घातक हथियारों की आपस में घर्षण करती दीवार थी और अंत में दो विषैले सर्पों का पहरा वहां तक भी पहुंचाने से पहले देवताओं से मुकाबला करना था। गरुड़ सबसे भीड़ गए और देवताओं को बिखेर दिया। तब गरुड़ ने कई नदियों का जल मुख में ले पहले चरण की आग को बुझा दिया। अगले पथ में गरुड़ ने अपना रूप इतना छोटा कर लिया कि कोई भी हथियार उनका कुछ न बिगाड़ सका और सांपों को अपने दोनों पंजों में पकड़कर उन्होंने अपने मुंह से अमृत कलश उठा लिया और धरती की ओर चल पड़े। लेकिन तभी रास्ते में भगवान विष्णु प्रकट हुए और गरुड़ के मुंह में अमृत कलश होने के बाद भी उसके प्रति मन में लालच न होने से खुश होकर गरुड़ को वरदान दिया कि वो आजीवन अमर हो जाएंगे। तब गरुड़ ने भी भगवान को एक वरदान मांगने के लिए बोला तो भगवान ने उन्हें अपनी सवारी बनने का वरदान मांगा। इंद्र ने भी गरुड़ को वरदान दिया कि वो सांपों को भोजन रूप में खा सकेगा। इस पर गरुड़ ने भी अमृत सकुशल वापसी का वादा किया। अंत में गरुड़ ने सर्पों को अमृत सौंप दिया और भूमि पर रखकर कहा कि यह रहा अमृत कलश, मैंने यहाँ इसे लाने का अपना वादा पूरी किया और अब यह आपके सुपुर्द हुआ, लेकिन इसे पीने के पहले आप सभी स्नान करें तो अच्छा होगा। जब वे सभी सर्प स्नान करने गए तभी वहां अचानक से भगवान इंद्र पहुंचे और अमृत कलश को वापस ले गए, लेकिन कुछ बूंदें भूमि पर गिर गई जो घास पर ठहर गई थी। सर्प उन बूंदों पर झपट पड़े, लेकिन उनके हाथ कुछ न लगा। इस तरह गरुड़ की शर्त भी पूरी हो गई और सर्पों को अमृत भी नहीं मिला। जब रावण के पुत्र मेघनाथ ने श्री राम से युद्ध करते हुए श्री राम को नागपाश से बांध दिया था, तब देवर्षि नारद के कहने पर गरुड़ ने नागपाश के समस्त नागों को खाकर श्री राम को नागपाश के बंधन से मुक्त कर दिया था। भगवान राम के इस तरह नागपाश में बंध जाने पर श्री राम के भगवान होने पर गरुड़ को संदेह हो गया था। गरुड़ का संदेह दूर करने के लिए देवर्षि नारद उन्हें ब्रह्मा जी के पास भेज देते हैं। ब्रह्मा जी उनको शंकर जी के पास भेज देते हैं। भगवान शंकर ने भी गरुड़ को उनका संदेह मिटाने के लिए काकभूषुंडी जी नाम के एक कौवे के पास भेज दिया। अंत में काकभूषुंडी जी ने राम के चरित्र की पवित्र कथा सुनाकर गरुड़ के संदेह को दूर किया। दोस्तों, सर्प और गरुड़ एक दूसरे के दुश्मन कैसे बने, आइए जाने। एक समय कश्यप ऋषि की दोनों पत्नियां साथ में बैठी थी कि तभी बातों ही बातों में इस बात पर बहस छिड़ गई कि सूर्य के रथ के घोड़े काले हैं या सफेद। बनिता बहुत ज्ञानवती थी, इसलिए उसने भगवान सूर्य नारायण के रथ के घोड़े का रंग श्वेत बताया, पर कद्रू नहीं मानी। वह बस एक ही बात पर अड़ गई थी कि सूर्य के रथ के घोड़े काले हैं। कद्रू का यह हट देखकर बनिता ने आखिरी।
शर्त लगाते हुए कहा, अगर घोड़ों का रंग सफेद हुआ तो तुम और तुम्हारे पुत्र हमारे दास रहेंगे, वरना मैं अपने पुत्रों सहित तुम्हारी दासी बन जाऊंगी। कद्रू ने बनिता की यह शर्त स्वीकार कर ली। जब कद्रू ने अपने पुत्रों से इस शर्त के विषय में चर्चा की तब नाग चिंतित हो उठे। वे किसी के भी अधीन नहीं होना चाहते थे, इसलिए शेषनाग के अलावा सभी पुत्रों ने एक युक्ति निकाली और माँ से बोले, माँ तुम तनिक भी चिंता मत करो, हम आपको किसी भी हाल में उनके सामने नहीं हारने देंगे। हम लोग जाकर घोड़ों से लिपट जाएंगे, जिससे वे दूर से काले रंग के दिखाई देने लगेंगे और ये शर्त आप जीत जाएंगे। यह बात सुनकर कद्रू बहुत प्रसन्न हो गई, जिसके बाद बनिता को यह रहस्य ज्ञात हुआ और तभी से गरुड़ और नागों की दुश्मनी चली आ रही है। शेषनाग ऋषि कश्यप और कद्रू के ज्येष्ठ पुत्र माने जाते हैं। इनकी माता कद्रू के छल के कारण इन्होंने सब कुछ छोड़ दिया और गंधमादन पर्वत पर जाकर भक्ति में लीन हो गए। इनकी भक्ति से प्रसन्न होकर ब्रह्मा जी ने शेषनाग को पृथ्वी का भार वहन करने के लिए कहा। पौराणिक शास्त्रों के अनुसार पृथ्वी शेषनाग के सिर पर टिकी हुई है। शेषनाग को भगवान विष्णु का सबसे बड़ा सेवक माना जाता है। भगवान श्री राम के भाई लक्ष्मण को शेषनाग का अवतार माना जाता है। शेषनाग को नागराज भी कहा जाता है। नागवासुकी को भगवान शिव का प्रिय सेवक माना जाता है। वासुकी को शेषनाग का भाई माना गया है। शिव जी द्वारा गले में धारण किए नाग का नाम वासुकी है। समुद्र मंथन के दौरान रस्सी की जगह वासुकी को ही मेरु पर्वत पर बांधकर समुद्र मंथन किया गया था। कहते हैं कि जब वासुदेव श्री कृष्ण को टोकरी में रखकर यमुना नदी पार कर रहे थे, तब भयंकर बरसात से वासुकी ने ही श्री कृष्ण की रक्षा की थी। तक्षक नाग के पिता कश्यप ऋषि थे। तक्षक नाग पाताल लोक में निवास करते हैं। तक्षक को कलयुग के आगमन का कारण माना जाता है। नाग कालिया नाग यमुना नदी में निवास करता था। बाल्यावस्था में भगवान श्री कृष्ण अपने मित्रों के साथ खेल रहे थे। उस समय उनकी गेंद यमुना नदी में गिर जाती है। तब भगवान श्री कृष्ण गेंद लाने के लिए यमुना नदी में जाते हैं। तब कालिया के साथ उनका युद्ध होता है। भगवान श्री कृष्ण कालिया को युद्ध में पराजित कर देते हैं और उससे यमुना नदी से लौट जाने को कहते हैं। मित्रों, आज के वीडियो में बस इतना ही। अगर वीडियो पसंद आई हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके वीडियो को लाइक शेयर करना ना भूले। धन्यवाद।